नमस्कार दोस्तों, आइए आज हम सभी चेहरे को खूबसूरत बनाने के लिए, दाग धब्बे, पिंपल्स को दूर हटाने के लिए एक औषधि के बारे में आज जानते हैं दोस्तों। लेकिन इसका उपयोग बहुत ही सावधानी से करना चाहिए, ये हर किसी के लिए फ़ायदेमंद हो ये ज़रूरी नहीं है। इसलिए सबसे पहले इसका सेंसिटिविटी टेस्ट ज़रूर करना चाहिए आपको अपनी स्किन पर। ज़रूरी नहीं है कि आप सबसे पहले फेस पर ही लगाएं, कहीं भी आप कान के पीछे या पैरों की स्किन पर पहले इसको लगा करके चेक कर लेना चाहिए। इसके बाद अगर आपको एलर्जी नहीं होती है इससे तो इस्तेमाल करें, जिसको एलर्जी नहीं होती है उसके लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा है दोस्तों। इसके लिए ज़रूरी जो चीज़ें हैं उनमें से नोट कर लीजिए। नमक थोड़ी मात्रा में एक बटा चार चम्मच कह लें आप, या उससे भी कम ले लें, और उसमें नारियल ऑयल मिक्स कर लें। दोनों को बहुत अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है, नारियल ऑयल और नमक को। नमक ध्यान रखें कि बिल्कुल कम हो। अब अगर आपका ऑयली फेस हो तो इसमें आप नारियल ऑयल की जगह पानी मिला लीजिए, जिनका ड्राई फेस हो वो नारियल ऑयल मिलाएं। अब आपको अपने फेस को सबसे पहले क्लीन करना है दोस्तों। इसके लिए आप पानी गर्म कीजिए, उसमें तौलिया डालिए, तौलिए को बाहर निकाल करके निचोड़िए और फेस पर डाल करके छोड़ दीजिए। थोड़ी देर में आपके रोम छिद्र खुल जाएंगे जब आप तौलिए से पोंछेंगे अपने फेस को। इसके बाद आपने जो पेस्ट बना रखा है, अगर आपका ऑयली फेस है तो नमक और पानी वाला पेस्ट, अगर आपका अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप नारियल ऑयल नारियल ऑयल और नमक वाला घोल फेस पर लगा लीजिए। अच्छे से इसको एट के आकार में मसाज करते हुए लगाइए, अंडर आइज से लेकर के पूरे फेस पर ढंग से, पूरे अच्छे ढंग से मर्ज कर लीजिए, गले तक, नेक तक दोस्तों। इसके बाद आप आधे घंटे तक इसको छोड़ दीजिए, फिर आपको इसे उतार देना है गुनगुने पानी से या फिर रुई से पोंछ लीजिए। अगर आपने ऑयल लगाया हुआ है तो वो पानी से नहीं हटेगा, आपको उसको ड्राई टिश्यू से या फिर कॉटन से पोंछना पड़ेगा। इसके बाद आप फेस को वापस गुनगुने पानी से धो लीजिए और इस पर हल्का सा कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए। और ये नुस्खा आपको सप्ताह में एक दिन बस अपनाना है। अगर आप लगातार एक से दो महीने तक करते हैं तो आपको खुद ब खुद फ़र्क नज़र आने लगेगा अपने चेहरे में दोस्तों। तो ये था हमारा आज का नुस्खा। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।